सो स्वागतम guys, welcome back to the channel. तो Against The Sky Supreme के न्यू एपिसोड में आप सबका स्वागत है। और गाइस कुछ टाइम पहले यहाँ पे टेन थाउजेंड वर्ल्ड के न्यू एपिसोड को हमने अपलोड किया है, तो अगर आपने उसको नहीं देखा तो देख लेना। और गाइस इसके बाद में ओवर द गॉडेस और divine lord of ten thousand world भी अपलोड होगा, तो उसके लिए वेट करना और टाइम टू टाइम चैनल पे चेक करते रहना। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में हम हुआंगफू सेट में देखते हैं, जहाँ पे गुआन सुआन कोई आ जाता है और हम देखते वो उस स्टोन को एक्टिवेट करता है, जहाँ पे ल्यूतियान सुआन पैलेस की तरफ से हुआंगफू सेट को एक धमकी आया था और ये धमकी और किसी ने नहीं, सिक्स हेवन ने एम्परर ने दिया होता है। और हम देखते हुए वहाँ पे कहने लगती है हुआंगफू सेट टैन्यू, मैं तुम लोगों को यहाँ पे तीन दिन का वक्त देती हूँ, तुम्हें मेरे पास में आना होगा टैन्यू, ताकि हम यहाँ पे शांति से बात कर पाए। बट याद रखना अगर तुम तीन दिन के अंदर नहीं आए तो यहाँ पे हुआंगफू सेट के बहुत ज्यादा लोग मारे जाएंगे। अब हम देखते हैं इन सबको देखते हुए टैन्यू कहने लगता है ये तुम्हें कहाँ से मिला। तभी वहाँ पे गुआन सुआन कोई कहने लगता है मास्टर पिछली रात यहाँ पे कुछ लोग आए थे तियानफा माउंटेन में और उन लोगों ने यहाँ पे इसको छोड़ दिया। अब हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है फर्क नहीं पड़ता, हम किसी से डरने वाले नहीं है, अगर यहाँ पे ल्यूतियान स्वान पैलेस फाइट के लिए रेडी है तो ठीक है, हम भी अब यहाँ पे बैटल करेंगे उनके साथ में। और हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है यिंग यिंग तुम यहाँ पे हमारी आर्मी को पूरी तरीके से रेडी करो कि अब हम डायरेक्टली यहाँ पे ल्यूतियान स्वान पैलेस के ऊपर अटैक करेंगे। अब यहाँ से सीन शिफ्ट होके दूसरी तरफ हम डायरेक्टली ल्यूतियान स्वान पैलेस में देखते हैं, जहाँ पे सिक्स सेवन ने एम्परर को देखते हैं जिसके साइड में उसकी डॉटर होती है। वो प्रिंसेस कहने लगती है मदर आखिरकार आपने यहाँ पे तीनों डिवाइन स्वॉर्ड को इस तरीके से क्यों रखा है और आपने यहाँ पे वांगफू सेट को डायरेक्टली फाइट के लिए क्यों चुनौती दी। अब अपनी डॉटर की बातें सुन के दूसरी तरफ वहाँ पे सिक्स सेवन एम्परर कहने लगती है तुम्हारी मदर यहाँ पे जो कुछ भी करती है उसका एक पर्पस होता है। और हम देखते हैं वहाँ पे सिक्स सेवन एम्परर मन में सोचने लगती है अगर यहाँ पे ल्यूतियान स्वान पैलेस और वांगफू सेट के दरमियान बैटल हो गया, फाइट हो गया, तो मुझे यहाँ पे पूरी तरीके से भरोसा है कि हुंगमिंग सुप्रीम का रीइंकार्नेशन भी इस जगह पे खींचे आएंगे, क्योंकि उन्हें यहाँ पे अपने तीनों डिवाइन स्वॉर्ड तो चाहिए होंगे। और उसके बाद में मेरी मेन प्रायोरिटी यहाँ पे होंगमिंग सुप्रीम को मारना होगा, उसे मैं पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दूंगा। वहीं पे दूसरी तरफ उसकी डॉटर को देखते हैं जो वहाँ पे साइड में देख रही थी और वो कहने लगते टैन्यू तुम आ गए। और हम देखते हैं वहाँ पे हमारा हीरो टैन्यू भी अपने टुकड़ियों के साथ में अपने आर्मी के साथ में आ चुका था। और वहाँ पे टैन्यू सोचने लगता है जैसा मैंने सोचा था यहाँ पे सिक्स सेवन ने एम्परर ने तीनों डिवाइन स्वॉर्ड को बाहर निकाल लिया है और ये मेरे लिए बहुत ही अच्छा मौका है। और मुझे जहां तक लग रहा है कि यहाँ पे सिक्स सेवन ने एम्परर को अभी तक पता नहीं कि होंगमिंग सुप्रीम का रीइंकार्नेशन मैं ही हूँ। दूसरी तरफ सिक्स सेवन ने एम्परर की वो डॉटर गुस्से में कहने लगते टैन्यू आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी कि पिछली बार तुम्ही ने मुझे यहाँ पे भागने में मजबूर किया था ना, तो आज यहाँ पे पुराना हिसाब किताब भी पूरी तरीके से मैं सेटल करूंगी।
और हम देखते वो वहाँ पे गुस्से में अपने लोगों को बोल के उनकी तरफ अटैक करने के लिए भेज देती है। अब हम देखते वो सब लोग एक दूसरे के साथ में फाइट कर रहे थे और वहीं पे दूसरी तरफ हम लुयान को देखते जो कहने लगता है ब्रदर और यहाँ पे सियाओलान तुम मेरे साथ में चलो। हम इस सिक्स सेवन एम्परर को देखते हैं। इतना कहते हुए हम देखते हैं वो तीनों डायरेक्टली जाके सिक्स सेवन एम्परर के ऊपर अटैक करते हैं, जिसको देख के वो कहने लगती है तुम लोगों को क्या लगता है तुम लोग इतने वर्थी हो कि तुम लोग मेरे साथ में फाइट कर सको। और वो अपने पावर से उनको थोड़ा सा पीछे कर देती है। यहाँ से सीन चिपलो के दूसरी तरफ हम यिंग यिंग को देखते हैं जो वहाँ पे उस फॉर्मेशन की तरफ बढ़ रही थी। तभी हम देखते हैं वहाँ पे ल्यूतियन स्वान पैलेस का वो लीडर आ गया था। वो कहने लगता है अगर तुम लोग इसके अंदर जाना चाहते हो, इस फॉर्मेशन को ब्रेक करना चाहते हो तो उससे पहले तुम्हें यहाँ पे प्रिंसेस की परमिशन लेनी होगी, मतलब कि हमारे लीडर की। अब उसकी बातें सुन के वहाँ पे यिंग यिंग कहने लगते हैं सबको मार दो। और हम देखते हैं उसके साथ में जो भी एल्डर्स थे वो डायरेक्टली जाके उन लोगों के साथ में फाइट करने लगते हैं। और हम देखते हैं वहाँ पे यिंग यिंग ल्यूतियन स्वान पैलेस के उस लीडर के साथ में फाइट कर रही थी, जिसको देख के ल्यूतियन स्वान पैलेस का वो लीडर कहने लगता है तुम्हें इन विलेजर का कोई मतलब नहीं, देखो वांग सेट के ये विलेजर्स अब यहाँ पे मारे जाएंगे। और हम देखते हैं फायर बॉल्स उन विलेजर्स के ऊपर गिरने वाला था, जिसको देख के वहाँ पे यिंग यिंग कहने लगते हैं जल्दी से उन्हें बचाओ। और हम देखते हैं वहाँ पे फैंग और दूसरे एल्डर्स अपने पाव का यूज करते हुए वहाँ पे बैरियर को लगाते, इसी मौके का फायदा उठाते हुए ल्यूथियन स्वान पैलेस का वो लीडर यिंग यिंग को मार देता है। और वो कहने लगता है बहुत ज्यादा पावरफुल हो, बट एनिमी के झांसे में आ ही गए तुम भी। बट हम देखते वहाँ पे यिंग यिंग मरी नहीं तो वो फिर से रीजनरेट हो जाती है, जिसको देख के ल्यूथियन स्वान पैलेस का वो लीडर बहुत ज्यादा घबरा गया तो वो कहने लगता है ऐसे कैसे हो सकता है। बट हम देखते हैं वहाँ पे यिंग को फर्क नहीं पड़ता, वो उसके ऊपर अटैक करते हुए उसके हाथ को काट देती है। और हम देखते हैं वो उसी का स्वॉर्ड का यूज करते हुए उसकी तरफ अटैक करके उसे पूरी तरीके से मार देती है, जिसके बाद में वो वहाँ पे विलेज के अंदर आ गई थी। और हम देखते हैं वो अपने पाव का यूज करते हुए उस फॉर्मेशन को पूरी तरीके से ब्रेक कर देती है। तभी वहाँ पे दूसरे कमांडर आ गए थे। वहाँ पे यिंग यिंग कहने लगती है तुम जाके मोरंग फैमिली के सीक्रेट रिलम पे जाके हेल्प करो, तब तक मैं यहाँ पे दूसरों की हेल्प करती हूँ। और हम देखते हैं यिंग यिंग आगे चली गई थी। अब यहाँ से सीन चिपटो के दूसरी तरफ हम टैनियो और सिक्स सेवन एम्परर के उस डॉटर को देखते हैं जहाँ पे उन दोनों के बीच में फाइट हो रहा था, जहाँ पे वो प्रिंसेस कहने लगती है पिछली बार मैं तुमसे हार गई, बहुत ज्यादा बेइज्जती है वो मेरे लिए, बट इस बार मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। अब हम देखते हैं वहाँ पे टैनियो कहने लगता है पिछली बार भी तुम हारी थी, इस बार भी जरूर हारोगी। वहीं पे दूसरी तरफ हम देखते हैं सिक्स सेवन ने एम्परर के ऊपर लो यान सब मिलकर अटैक कर रहे थे, बट वो बहुत ही आसानी से अपने बैरियर से उनके अटैक को रोक रही थी, जिसको देख के वहाँ पे लो यान कहने लगता है सच में यहाँ पे रिलम ऑफ फेदरिंग बहुत ज्यादा पावरफुल रिलम है, इवन की ये लेडी तो यहाँ पे फेदरिंग रिलम के ग्रेट परफेक्शन रिलम पे है और मुझे बहुत ज्यादा मजा आ रहा है, मेरे लायक का कोई यहाँ पे आज मुझे एनिमी मिला है। और वो उसके ऊपर बहुत ज्यादा पावरफुल अटैक करता है, बट सिक्स सेवन एम्परर उसे बहुत ही आसानी से नीचे गिरा देती है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे प्रिंसेस कहने लगते हैं टैनी तुम यहाँ पे हार मान लो।
क्योंकि तुम्हारे दूसरे आर्मी पूरी तरीके से डिफीट हो गए हैं। तो गाइस इसको लग रहा था कि यहाँ पे इसके फादर ने यिंग एंड दूसरों को हरा दिया है। और हम देखते हैं दूसरी तरफ़ वहाँ पे टियान्यू कहने लगता है, क्या यहाँ पे यिंग और दूसरे हार गए? अगर ऐसा है तो मुझे यहाँ पे अपने पूरे स्ट्रेंथ के साथ में फाइट करना होगा। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं वहाँ पे वो प्रिंसेस कहने लगते हैं लॉन्ग यून सेट में तुमने मुझे हरा दिया था, बट आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगी, इस लेडी को तुम्हारे साइड में जो है उसे मैं मार दूँगी। और वो अटैक के लिए रेडी हो रही थी, तभी उसके सामने से उसके फादर का सोर्ड जाता है, जिसको देख वो घबराते हुए कहने लगती है, ये तो मेरे फादर का सोर्ड है। और हम देखते वो कहने लगते हैं क्या वो मर गए? और हम देखते हैं दूसरी तरफ़ वहाँ पे सिक्स सेवन एम्परर भी बहुत ज़्यादा सैड हो गई थी, वो कहने लगती है हस्बैंड। और हम देखते हैं वहाँ पे वो प्रिंसेस कहने लगते हैं टैन्यू मैं तुम्हें छोड़ूँगी नहीं। फिर देखते हैं यिंग एंड सब लोग आ गए थे। दूसरी तरफ़ वहाँ पे सिक्स सेवन एम्परर भी कहने लगते हैं टैन्यू आज तुम्हें यहाँ पे पे करना पड़ेगा, तुमने मेरे हस्बैंड को मारा। वहीं पे दूसरी तरफ़ हम देखते हैं टैन्यू कहने लगता है बहुत ज़्यादा वाइल्ड बोल रही हो तुम, अपने मुँह को लगाम दो। और हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है ल्यूथियन स्वान पैलेस को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय करो। और हम देखते हैं वहाँ पे यिंग यिंग फैंग सब लोग डायरेक्टली जाके उन लोगों के ऊपर अटैक करने के लिए बढ़ने लगते हैं। और यहाँ से सीन शिफ्ट होकर दूसरी तरफ़ हम वहाँ पे लिन को देखते हैं, जिसके पास में ल्यूथियन स्वान पैलेस का वो एल्डर आ गया था। वो कहने लगता है लिन तुमने यहाँ पे मून गेजिंग फॉर्मेशन को एक्टिवेट करने के लिए कहा था लगाने के लिए, और तुम्हारी वजह से लीडर मारे गए और यहाँ पे प्रिंसेस को बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है बैटल में, आखिरकार तुम्हारा प्लान क्या है? तभी वहाँ पे लिन कहने लगता है एल्डर ये सब कुछ छोड़िए, आप आइए मेरे साथ में टी खाइए। अब इसकी बातें सुन के वहाँ पे वो एल्डर कहने लगता है मुझे लगा था तुमने यहाँ पे अच्छी तरीके से सरेंडर नहीं किया, तुमने यहाँ पे सब कुछ प्लान कर रखा था ना, और मुझे जहाँ तक लग रहा है ये यहाँ पे सोल सील भी पूरी तरीके से नकली होगा। और वो उसे डिस्ट्रॉय करता है और वो देखता है कि यहाँ पे लिन मरा नहीं, जिसको देख के वो एल्डर गुस्से में कहने लगता है तो फिर ठीक है डायरेक्टली मैं तुम्हें आज यहाँ पे मारूँगा। इतना कहते वो वहाँ पे लिन को मारने के लिए आगे बढ़ता है। बट हम देखते हैं लिन के साइड में जो लेडी थी वो वहाँ पे उस एल्डर के ऊपर अटैक कर देती है और वहाँ पे लिन कहने लगता है तुम्हें क्या लगता है ये औरत जो कि मेरे साइड में वो मुझे यहाँ पे बस चाय पिलाने के लिए है। अब उसकी बातें सुन के वो एल्डर कहने लगता है बहुत ही जल्दी तुम यहाँ पे मारे जाओगे। तभी हम देखते वहाँ पे लिन के दूसरे साथी भी आ गए थे और वो कहने लगते तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे ल्यूथियन स्वान पैलेस के लोग यहाँ पे ज़िंदा हैं अभी, ज्यादातर को हमने निपटा दिया। अब हम देखते हैं दूसरी तरफ़ लिन कहने लगता है कोई बात नहीं, इसको तुम मत मारो अभी, वैसे भी एल्डर मेरे पुराने दोस्त थे, इनको मैं यहाँ पे पर्सनली देखूँगा। और गाइस एपिसोड खत्म, divine lord of ten thousand world और ओवर द गॉडेस भी आएँगे तो उसके लिए चैनल पे चेक करना। Thanks for watching, bye bye, see you again.